आंदोलन हो, सब में हमारे अध्यक्ष जी जेल गए हैं। ऐसा अध्यक्ष हमें आज तक प्रदेश के सेवा में कर रहा हूं। पचास वर्ष से कांग्रेस की राजनीति कर रहा
मैं चाहूंगा फूलचंद यादव जी
ये सभी हमारे सम्मानित बुजुर्ग और नौजवान साथियों से लेकर के अब तक जेल यात्रा ही की है और ऐसे व्यक्ति को, ऐसे शख्सियत को माननीय सोनिया जी ने।
भैया भैया सामने से हट जाइए आप लोग, केवल केवल मीडिया के लोग रहे, बाकी अन्य लोग हटे हैं।
मैं चाहूंगा क्योंकि हमारे अध्यक्ष जी को बीकापुर ब्लॉक में कार्यक्रम को आगे बढ़ाया जाए। आदरणीय अखिलेश जी के अनुरोध हमारे जिला कांग्रेस के सम्मानित अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी।
मिलता है, अगर कर्मचारियों को राहत मिलती है, अगर व्यापारियों के लिए अगर नीति बनाने की बात आती है, तो निश्चित रूप से देश में जब कांग्रेस की सरकार होती है तभी उनके लिए नीति बनाने का काम होता है। लेकिन
किसानी लीज पे चली जाएगी तो इससे बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। बाकी हाथ
चलिए,
जिस इतिहास की बदौलत आज हमारे बीच में एक पहचान और मकाम बनाया है, आज ये हुकूमत जो बैठी है डरती है, घबराती है, तो अरे लालू जी के नाम से आज उनका मैं हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन करता हूं। और इस ब्लॉक कमेटी के सम्मानित ब्लॉक अध्यक्ष जो हमारे साथ जेल जाकर।
सुना है कि नहीं सुना है आप लोगों ने? कितने महिलाओं को गलत निगाह से देखेगा उसका क्या हो जाएगा? राम नाम। किसने किसने सुना है उनका ये भाषण? भैया आप लोग सुने हैं? पीछे वाले भैया सुने हैं कि नहीं सुने ये भाषण? ओ भैया, अरे लाल वाले बुशर्ट वाले भैया, अरे हम आपसे पूछ रहे हैं, जैकेट वाले लाल वाले भैया, आपने सुना है कि नहीं भाषण मुख्यमंत्री जी का? अपराधी या तो जेल में। के निर्माण हेतु न्याय पंचायत और ग्राम सभा के गठन की प्रक्रिया के अंतर्गत आया था। कार्यकर्ताओं से संवाद, बातचीत और संगठन के निर्माण की क्या प्रक्रिया चल रही है। तीन तारीख से तेईस तारीख तक हम सब लोगों को आठ हजार न्याय पंचायत और फरवरी के अंत तक साठ हजार ग्राम सभा के इकाइयों के गठन की प्रक्रिया करनी सुनिश्चित करनी आदरणीय प्रियंका गांधी जी का स्पष्ट रूप से हम सब लोगों को निर्देश है और निश्चित रूप से हम उस कार्य में लगे हुए हैं। हमारे पार्टी के वर्कर पूरी तरह लगे हुए हैं। हमें भरोसा है कि हम समयबद्ध तरीके से अपने संगठन का निर्माण कर।
सर आ,
कि राजनीति का एक नया आयाम लिखेंगे और दो हज़ार बाईस में सरकार बनाएंगे।
सर।
उत्तर प्रदेश में हम विपक्ष के रूप में हैं। कानून व्यवस्था चाहे वो बदायूं की घटना हो, कांग्रेस पार्टी का पहला डेलीगेशन वहां गया, उन लोगों से मिला, उनकी आवाज को हम सदन में भी उठाएंगे, सड़क पर भी उठाएंगे। भ्रष्टाचार अहम मुद्दा है। जो सरकार कांग्रेस को भ्रष्टाचार के नाम पर घेरती थी, आज वो सरकार शमशान में दलाली कर रही है। छब्बीस लाख में सोलह लाख रुपए के कमीशन खा रही है। योगी जी जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं, उनके जीरो टॉलरेंस का सच पशुधन घोटाले, सहकारिता विभाग के घोटाले और डी एच एफ एल जैसे चालीस घोटाले इस सरकार में हुए हैं, जो पूरी तरह प्रमाणित है। ये सरकार नौजवानों को रोजगार दे पाने में भी अक्षम रही है। कांग्रेस पार्टी किसानों के मुद्दों पर, नौजवानों के मुद्दों पर, कानून व्यवस्था के मुद्दों पर इस सरकार के खिलाफ लगातार सड़कों पर संघर्ष कर रही है, सदनों में आवाज उठा रहे हैं और इस सरकार का चेहरा बेनकाब कर देंगे और दो हज़ार।
नीचे करो।